Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में एक सितंबर के एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना किस राज्य में शुरू की जा रही है? ऑप्शंस हैं हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पंजाब या तमिलनाडु। तो उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना की शुरुआत की है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश सही है। इसके तहत राज्य के 19 अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों को उनके घरों तक सड़क का निर्माण कराया जाएगा। इन 19 अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों में भारतीय तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार, प्रवीण कुमार, स्पिनर पीयूष चावला और मोहम्मद कैफ शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्तफ़ा अदीब किस देश के प्रधानमंत्री बनेंगे? ऑप्शंस हैं लेबनान, माली, मोरक्को या यूक्रेन। तो मुस्तफ़ा अदीब अब लेबनान के प्रधानमंत्री बनेंगे। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए लेबनान सही है। ये जर्मनी में लेबनान के राजदूत के रूप में नियुक्त थे, जिन्होंने प्रमुख राजनयिक समर्थन हासिल करने के बाद देश के अगले प्रधानमंत्री के रूप में पद ग्रहण करेंगे। इनसे पहले हसन दियाब प्रधानमंत्री थे, लेकिन इनकी सरकार ने अगस्त 2020 में राजधानी बेरूत में हुए विस्फोट पर गुस्से के बीच पद को त्याग दिया था। लेबनान की बात करें तो लेबनान की राजधानी बेरूत है और लेबनान में लेबनीज पाउंड यूज़ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल मनाने वाला पहला राज्य कौन है? ऑप्शंस हैं कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु या मध्य प्रदेश। तो इंडिया के Kerala state office society for odonate studies और थुम्बी पूर्णम के साथ केरल में पहली बार ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल मनाएगा। इसका नाम थुम्बी माहौल स्वाम 2020 रखा जाएगा। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी केरला सही है। केरला की बात करें तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। केरल के चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन हैं और गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए पुरस्कार राशि साढ़े सात लाख रुपए से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? ऑप्शंस हैं दस लाख, बारह लाख, बीस लाख या पच्चीस लाख। तो खेल मंत्री किरण रिजिजू ने राष्ट्रीय खेल और साहसिक पुरस्कारों की सात श्रेणियों में से चार में पुरस्कार राशियों में बढ़ोतरी की है। इसमें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए पुरस्कार राशि साढ़े सात लाख रुपए से बढ़ाकर पच्चीस लाख रुपए कर दी गई है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी पच्चीस लाख सही है। और अर्जुन अवार्ड के लिए पुरस्कार राशि जो पहले पाँच लाख रुपए थी इसे बढ़ाकर पंद्रह लाख रुपए कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इशिका चौधरी को एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शंस है हॉकी, चेस, क्रिकेट या बैडमिंटन। तो भारतीय जूनियर महिला हॉकी टीम की इशिका चौधरी को मध्य प्रदेश सरकार द्वारा एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए हॉकी सही है। इशिका चौधरी ने 2011 में 11 वर्ष की उम्र में खेलना शुरू किया और मध्य प्रदेश हॉकी एकेडमी से ग्रेजुएट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनएससी प्रस्ताव का सह प्रायोजक देश कौन बना है? ऑप्शंस है ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान या चाइना। तो भारत ने एक सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव को सह प्रायोजित किया है, जो शांति अभियानों में महिलाओं कर्मियों की पूर्ण, प्रभावी और सार्थक भागीदारी के लिए किया गया है। यूनाइटेड नेशंस के पीस कीपिंग फोर्स में भारत सबसे बड़े सैन्य दलों में से एक है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी इंडिया सही है। यूएनएससी की बात करें तो यूएनएससी का full form United Nation Security Council है। इसके हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में है और इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस है संजय सिंह, विक्रम नायर, उत्पल कुमार सिंह, विकास शर्मा। तो 1 सितंबर 2020 से सेवानिवृत्त आईएएस ऑफिसर उत्पल कुमार सिंह को लोकसभा के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी उत्पल कुमार सिंह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, IFFI International Film Festival of India का आयोजन गोवा में किया जाएगा, ये कौन सा संस्करण है? ऑप्शंस हैं पचासवां, इक्यावनवां, बावनवां या तिरपनवां। तो इक्यावनवें International Film Festival of India का आयोजन 20 से 28 नवंबर 2020 तक गोवा में किया जाएगा। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी इक्यावनवां सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय पूर्व राष्ट्रपति का निधन हो गया है? तो अभी हाल ही में प्रणब मुखर्जी का निधन हो गया है, जो भारत के पूर्व राष्ट्रपति थे। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। ये भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे जो 2012 से 2017 तक कार्यरत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसबीआई फंड्स मैनेजमेंट ने किसे एमडी और सीईओ बनाया है? ऑप्शंस हैं दिनेश कुमार, विनय टोंस, अरुण तिवारी या मुकेश सिंह। तो एसबीआई फंड्स मैनेजमेंट ने विनय टोंस को एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी विनय टोंस सही है। ये अश्विनी भाटिया की जगह लेंगे। बात करें एसबीआई की तो एसबीआई का full form State Bank of India है। एसबीआई की स्थापना 1955 में हुई थी और एसबीआई के अध्यक्ष रजनीश कुमार हैं। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.